नमस्कार मित्रों, ये हमारे हृदय में ईश्वरीय प्रेम का अंकुर कैसे फूटे, इसके बारे में आगे के दो श्लोकों में भगवान krishna ने बतलाया है। प्रशांत मनसम हीनम योगिनः सुखम उत्तमम उपैति शांत रजसम ब्रह्म भूतम अकल्मषम युंजन्नेव सदात्मानं योगी विगत कल्मषः सुखेन ब्रह्म संस्पर्शम अत्यंतम सुखम अश्नुते। अर्थात जब व्यक्ति प्रशांत मनस वाला हो जाए, जब उसका मन शांत हो जाए, इंद्रियां अपने विषयों से हटकर अंतर्मुखी हो जाए, तब व्यक्ति के अंदर एक सुख का उदय होता है, जिसे ब्रह्म का आस्वाद कहा जाता है, इसे ईश्वरीय सुख कहा जाता है। एक ऐसा सुख जो बाहर के सारे सुखों से उत्तम कोटि का है, जिसकी संसार में कोई तुलना नहीं। वो तभी होगा जब मन उपरम हो जाए, सारी इंद्रियों से, सारे बसों को, सारी चीज़ों को छोड़कर केवल हरि चरणों में लग जाए, तब उस बीज, प्रेम के बीज में अंकुरण होगा जो आपके आत्मा में अवस्थित है, वह ईश्वरीय प्रेम का बीज। और जब उस प्रेम के का बीज का अंकुरण हो जाएगा, धीरे धीरे वो बढ़ेगा, पल्लवित होगा, तब आप अपने अंदर ही उस ईश्वरीय प्रेम को पा सकते हो। हरि ओम तत्सत।